क्या है फास्फोरस बम, जो हवा से सारी ऑक्सीजन सोख कर हड्डियों को गला देता है? इजरायल पर लगा इस्तेमाल का आरोप। फिलिस्तीनी आतंकी गुट हमास ने शनिवार को इजरायल पर खतरनाक हमला किया, जिसमें सैकड़ों नागरिक मारे गए। इसके बाद से दोनों के बीच जंग जारी है। इस बीच फिलिस्तीन ने वीडियो जारी करते हुए आरोप लगाया कि इजरायल उसके लोगों पर व्हाइट फास्फोरस बम का इस्तेमाल कर रहा है। वीडियो सालों पुराना निकला, लेकिन फास्फोरस बम पर बात जारी है। रूस पर भी इस हथियार के इस्तेमाल का आरोप लगा था। फिलिस्तीन और इजरायल में जंग खतरनाक हो चुकी है। छोटे से आतंकी संगठन हमास के बारे में शक जताया जा रहा है कि उसे कई बड़ी ताकतें सपोर्ट कर रही हैं ताकि इजरायल को नुकसान पहुंचाया जा सके। अपने सैकड़ों लोगों को गंवा चुका इजरायल जमकर मुकाबला कर रहा है। इसी बीच फिलिस्तीन ने आरोप लगाया कि इजरायल उसकी घनी आबादी वाले इलाकों पर प्रतिबंधित फास्फोरस बम गिरा रहा है। उसने इजरायल को वॉर क्रिमिनल तक कह दिया। क्या है ये बम जिस पर इतना हल्ला मचा? व्हाइट फास्फोरस बम सफेद फास्फोरस और रबर को मिलाकर तैयार होता है। फास्फोरस मोम जैसा केमिकल है जो हल्का पीला या रंगहीन होता है। इससे सड़े हुए लहसुन जैसी तेज गंध आती है। इस रासायनिक पदार्थ की खूबी यह है कि यह ऑक्सीजन के संपर्क में आते भी आग पकड़ लेता है और फिर ये पानी से भी बुझाया नहीं जा सकता। यही बात इसे बेहद खतरनाक बनाती है। यह फास्फोरस ऑक्सीजन को खत्म करने लगता है। ऑक्सीजन के लिए रिएक्टिव होने की वजह से जहां भी गिरता है उस जगह की सारी ऑक्सीजन तेजी से सोखने लगता है। ऐसे में जो लोग इसकी आग से नहीं जलते वे दम घुटने से मर जाते हैं। ये तब तक जलता रहता है जब तक कि पूरी तरह से खत्म ना हो जाए। यहाँ तक कि पानी डालने पर भी ये आसानी से नहीं बुझता, बल्कि धुएं का गुब्बार बनाते हुए और भड़कता है। मल्टी ऑर्गन फेलियर का कारण बन सकता है। फास्फोरस बम चूंकि 1300 डिग्री सेल्सियस तक जल सकता है, इसलिए ये आग से कहीं ज्यादा जलन और जख्म देता है। यहाँ तक कि ये हड्डियों तक को गला सकता है। कुल मिलाकर इसके संपर्क में आने पर इंसान जिंदा बच भी जाए तो किसी काम का नहीं रह जाएगा। वो लगातार गंभीर संक्रमण का शिकार होता रहेगा और उम्र अपने आप कम हो जाएगी। कई बार ये त्वचा से होते हुए खून में पहुंच जाता है। इससे हार्ट, लिवर और किडनी सबको नुकसान पहुंचता है और मरीज में मल्टी ऑर्गन फेलियर हो सकता है। क्या है इसके अब तक के इस्तेमाल का इतिहास? दूसरे वर्ल्ड वॉर में इस बम का जमकर उपयोग हुआ था। खासकर अमेरिकी सेना ने जर्मनी के खिलाफ खूब बम गिराए। आरोप तो यहां तक है कि उसने सेना के अलावा जानबूझकर रिहायशी इलाकों पर भी व्हाइट फास्फोरस की बमबारी शुरू कर दी ताकि देश पर दबाव बनाया जा सके।
हमला लगभग परमाणु अटैक जैसा खतरनाक था, जिसकी चर्चा कम हुई। इराक युद्ध में भी अमेरिकन मिलिट्री पर यही आरोप लगा था। ये आसान लेकिन बेहद खौफनाक तरीका है जिससे दुश्मन देश पर दबाव बनाया जा सकता है। जेनेवा में लगा लगभग प्रतिबंध इस बम के खतरों को देखते हुए साल 1980 में जेनेवा कन्वेंशन में व्हाइट फास्फोरस को लगभग प्रतिबंधित किया गया। लगभग प्रतिबंधित यानी कुछ खास वजहों, जगहों पर इसका इस्तेमाल हो सकता है। Convention on certain conventional weapon के तहत जो प्रोटोकॉल बना, उसमें इसके कम से कम उपयोग की बात मानते हुए 115 देशों ने हस्ताक्षर किए। क्या हुआ था तय? तय किया गया कि अगर इस बम का इस्तेमाल रिहायशी इलाकों में हुआ तो इसे केमिकल अटैक माना जाएगा और देश पर वॉर क्राइम के तहत एक्शन हो सकता है। इसके बाद भी अमेरिकी सेना पर इस बम के गैर जरूरी इस्तेमाल का आरोप लगता रहा। कहा तो यहाँ तक गया कि अमेरिका चूंकि सबसे ताकतवर देश है, इसलिए जानते हुए प्रोटोकॉल में कई कमियां छोड़ दी गईं ताकि वो बेझिझक बम अटैक कर सके। इन बातों पर उठा था विवाद। एक तरफ तो परमाणु हमले से इसकी तुलना होती रही, दूसरी तरफ जेनेवा कन्वेंशन में तय हुए प्रोटोकॉल में कई सारे लूपहोल्स भी छोड़ दिए गए। जैसे रिहायशी इलाकों में हवा से जमीन पर वार करने वाले हथियारों पर रोक लगी हुई है, जबकि जमीन से जमीन पर हमला करने को लेकर कोई बात नहीं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इसी बात का फायदा उठाकर फास्फोरस बम से हमला हो सकता है। इसका हमला अगर सरफेस से भी हो तो भी खतरा कम नहीं होता। कौन कौन से देश है कटघरे में? सीरियाई सिविल वॉर में संगठन आपस में ही इस बम से हमले करने लगे। International NGO Human Rights Watch ने साल 2012 से अगले सिक्स सालों में ऐसे 90 से ज्यादा हमले गिने। इजरायल ने कन्वेंशन पर दस्तखत नहीं किए। उस पर भी gaza patti में ऐसे अटैक का आरोप लगता रहा। कथित तौर पर उसने लेबनान पर भी केमिकल अटैक किया। साल 2016 में सऊदी के नेतृत्व में यमन पर यह हमला किया गया था। इस्लामिक स्टेट पर एक्शन लेते हुए अमेरिकी सेना ने भी सीरिया और इराक के कई इलाकों पर फास्फोरस बम गिराया।